आज हम बनाएँगे पत्ता गोभी की सब्जी। पत्ता गोभी की यह सब्जी आज हम बहुत ही अलग तरीके से और बहुत ही कम समय में बना करके तैयार करेंगे। अगर आपके बच्चे पत्ता गोभी खाना पसंद नहीं करते हैं तो आप अपने बच्चों को इस तरीके से पत्ता गोभी की यह सब्जी बना करके जरूर खिलाएँ। तो चलिए देख लेते हैं इसको बनाने के लिए हमें क्या-क्या चाहिए। नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप लोगों का नानी की रसोई Neelam tech में। इस सब्जी को बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिया है कटा हुआ पत्ता गोभी, लिया है हमने यहाँ पर एक बड़े साइज की कटी हुई प्याज, तीन से चार कटी हुई हरी मिर्च, एक चम्मच रेड चिली सॉस, एक चम्मच सोया सॉस, आधी चम्मच विनेगर। हमने यहाँ पर थोड़ी सी बारीक कटी हुई अदरक और थोड़ी सी बारीक कटी हुई लहसुन ली है। लिया है हमने यहाँ पर आधी चम्मच से भी कम हल्दी पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला और हमें चाहिए स्वाद के अनुसार नमक। सब्जी बनाने के लिए हमने गैस पे लोहे की कढ़ाई रखी थी और हमने इसमें सरसों का तेल गर्म होने के बाद इसमें अदरक, लहसुन और मिर्च को लाल होने तक भूना है। यहाँ पर मोबाइल बंद हो गई थी जिसकी वजह से यहाँ की वीडियो रिकॉर्ड नहीं हो पाई है। जब अदरक, लहसुन, मिर्च और प्याज अच्छे से लाल हो जाएं तब हम इसमें थोड़ी-थोड़ी करके कटी हुई पत्ता गोभी को डाल देंगे और इन्हें प्याज, लहसुन और अदरक के साथ अच्छे से चलाते हुए मिला लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे मटर। हमने यहाँ पर आधी कटोरी मटर ली है। मटर डालने के बाद हम फिर से पत्ता गोभी को अच्छे से चलाते हुए इसे मटर के साथ अच्छे से मिला लेंगे। अब हम सब्जी को ढक देंगे और इसे मीडियम आंच पर तीन से चार मिनट तक पकने देंगे। तीन से चार मिनट बाद हम ढक्कन को हटाएंगे और सारी सब्जी को अच्छे से चला लेंगे। आप देख सकते हैं कि यह जो पत्ता गोभी है हल्की हल्की गल चुकी है। अब हम इसमें डाल देंगे हमने जो मसाले लिए थे उन्हें। डालेंगे हम इसमें गरम मसाला, स्वाद के अनुसार नमक और हल्दी पाउडर। मसाले डालने के बाद हम फिर से सारी पत्ता गोभी को अच्छे से चलाएंगे ताकि हमने जो मसाले डाले हैं वह सब्जी में अच्छे से मिल जाए। अब हम फिर से सब्जी को ढक देंगे और फिर से हम इसे मीडियम आंच पर तीन से चार मिनट तक ढककर और पका लेंगे। तीन से चार मिनट बाद हम फिर से ढक्कन को हटाएंगे और सब्जी को चेक कर लेंगे। हम सारी सब्जी को फिर से अच्छे से चलाएंगे। पत्ता गोभी की यह सब्जी जो है लगभग में पक चुकी है। अब हम इसमें डाल देंगे हमने जो सॉसेस लिए थे उन्हें। डालेंगे हम इसमें red chilli sauce, soya sauce और विनेगर।
अब हम फिर से सब्जी को अच्छे से चलाएंगे ताकि हमने जो सॉसेज डाले हैं वह सब्जी में अच्छी तरीके से मिल जाए। सब्जी चलाने के बाद हम फिर से इसे ढक देंगे और सब्जी को हम मीडियम आंच पर ढककर केवल दो मिनट के लिए और पका लेंगे। दो मिनट के बाद हम ढक्कन को हटाएंगे और सबसे आखिरी में हम इसमें थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। धनिया डालने के बाद हम सारी सब्जी को अच्छे से चलाते हुए धनिया के साथ मिला लेंगे। पत्ता गोभी की यह तीखी चटपटी सब्जी बनकर के तैयार है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और सब्जी को एक प्लेट में निकाल लेंगे। यह पत्ता गोभी की सब्जी केवल 10 मिनट में बन करके तैयार हो जाती है और इसका स्वाद भी खाने में बहुत ही बढ़िया लगता है। अगर आपके बच्चे पत्ता गोभी नहीं खाते हैं तो आप इस तरीके से इस सब्जी को बना करके अपने बच्चों को ज़रूर खिलाएं। हमने यहाँ पर सब्जी को प्लेट में निकाल लिया है और इसके ऊपर हम फिर से थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। आप लोगों को मेरी ये पत्ता गोभी की सब्जी की रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा ज़रूर। अगर मेरी यह रेसिपी आप लोगों को पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलिएगा। साथ ही में बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।